हालो एब्रीवान कैसे वाफ सब और आपको टाइडल देके पता चल गया होगा कि आज मैं क्या दिखा रहे हूं दिखाना चाहती हूं येस मैं अज डिप क्लीन करूंगे फ्रीज बहुत गंदा हो गया जब से अमदाबास से आये ना तब से मैंने नहीं किया था आज करूंग दो नमक डालेंगे दाल के उसको अच्छे से और सूजी बीडालना है मैं भूल गयी सूजी डालना है से बहुत ज्यादा अच्छे फ्लॉपी बणता है और क्रिस्पी बदए अच्छे कर दोक्ता है हूं थोड़ा सा में सोडा भी आार किया की आदो धीजितना करला प Wait क्योट लिए नषी थोब हो इन वांड़ों से भी करते हैं तो हो जाता है तो चाहिसे भी करके मेरा हो गया था लेकिन पहले ना मुझे भी नहीं आता था अभी मुझे आ रहा है हातों से बनाना तो यहां पर में मेंदु बड़ा सब तल के रख दूंगी और यहां पर नीचे टीशू रखा था तो उपर फिर से मेंदु बड़ा रखेंगे ना तो पूरा बड़ा के उपर बड़ा रखेंगे तो ओईल नीचे वाला बड़ा सोक कर लेगा तो इसलिए मैं थोड़ा टीशू रखके फिर उपर बड़ा रखा और यहां पर मैं प्लेन दोसा बनाऊंगी आज और वही सेम ट्रिक में यूज करती हूं थोड़ा सा ओईल पानी डालती हूं फिर उसक प्लेज करता है तब डालना चाहिए और कितना अच्छा से दोसा निकल जाएगा मतलब आपको बहुत आसानी से बना सकते हो इतना क्रिस्पी बनता है और बहुत अच्छा आसानी से निकल जाता है तो यहां पर मैं यशू को दे दूंगी खाने के लिए फिर आहां मुसके ब बड़ा और आपको कैसा लग रहा है और यहां पर येशु का ब्रेकफस्ट होने के बाद हमारा भी ब्रेकफस्ट हो गया था और उसके बाद में किचन में आगी थी और फ्रीज साप करूंगी अभी बहुत टाइम लगेगा मुझे और इमें यह होमेड क्लिंजर बनाऊंगी एक यह मेर् फूराना लेमं बाद पानि में आपके पास वाइड वीनेगार है तो आप के पास वाइड वीनेगार है तो गPeppie कर सकते हो चीली विनेगर को छोड़ के नी तो आपको खासी आएगी और यहां पर में अच्छा से उसको शेक करके बोटल में डाल दूंगी नमिला के और उसके बाद हम फ्रीज में साप कर डालेंगे उसको और फ्रीज इसका बेस्ट टाइम होता है ना जब फ्रीज खाली होत तो इसलिए मैं मुझे लगा कि नहीं में फ्रीज साफ करके फिर में जो लाई हूं वो डालूंगी जो भी डैरी प्रड़क्त लाई हूं जो भी सॉस बगरा लाई हूं वो में डालूंगी फ्रीज साफ करने के बाद तो यहां पर मैंने सारे स्प्रे कर लिया है और दस मिनि और बहुत आसानी से निकल जाता है आप बिलीब नहीं करोगे बहुत अच्छा आसानी से निकलता है और आपके दग धपे रहता है ना तो आप लिक्विट थोड़ा डाल सकते हो डिश वासर जो है वो डाल सकते हो डाल के फिर वाप उसको फिर से क्लीन वाटर में वाइप करन धढ़ें गालरायजा निकाल के मैं उसको अलग धम अलग दोलंगी तो हो जाएगा और वह कॉंस्टांट नहीं आप वाइप करोगे तो वह दाक रह जाता है पुरा वाइट में लग जाता है और जाता ही नहीं बहुत मुस्किल लगता है जाने के लिए और यहां पर में वाइप कर लूँगी सब दो लिया था मैंने और यह से कॉटन टावल में आप आप आपकी दूप आती है घर में तो आप सुखा सकते हो मेरे यहां पर दूप नहीं आती है तो मैंने जस्ट वाइप कर लिया और मुझे जल्दी था क्योंकि फ्रीज में सब स्टोर करना है इसलिए और मैं सब सेट कर रही हूं फिर से ट्रे वगएरा जो है उसको लगा र रहेगा और मैं यह प्लास्टिक वाइट कलर सीट्स इूज करती हूं इसमें बहुत बेनिफिट है क्योंकि एक तो ग्लास को स्क्राच नहीं होगा सेल्फ में और दूसरी जो खाना आप रखते हो लेप्टाब और फूड रखते हो ना वह दिखता नहीं है आप एक दिन दूस इसलिए और यह में मलाई इरकते हूं नीचे और चीज में रखते हूं क्योंकि चीस में डेली में यूज में और कुछ मसाला है जो कि खराब होने तो एंवर तो थोड़ा क्रंची लगता है तो यसलिए रोस्टेड हैं तो इसलिए मैं टीफिरीज में रखती हूं तो वहां पर बड़े वो डिया जो भी में रख रही हूं और ऐसे मैं ट्रे यूज करती हूँ ये ट्रे बहुत अच्छा है बहुत यूसबुल है अब मस्ट आप लोग यूज कीजिए मैं तो मस्ट बोलूँगी आप खरीदिये बहुत अच्छा है स्पेस आपका इतना बच जाएगा और आप फ्रीज इतने अच्छे से और्गानाई यूज करते हैं अब दूसरे जो वेजटेबल से उसके हिसाब से और यहां पर पालक भी था तो पालक आपको लॉग टाइम के लिए यसे रखना है तो आप इसे टावल में रैप करके रख सकते हो बहुत लॉग टाइम तक आपका पालक जाएगा और यहां पर वेजटेबल वेजटे तरे इंए में वेडाता दाला था उसका यह बड़ा वाला था उसके अंदर ही छोटा-चोटा कमपाट्मेंट था तो यह में में बड़े बड़े चीज हों जैसे लॉंग निवेज हो गया और हैं पर मैं डाल रही हूं पीज क्यूंकि में ठोडा चीलते हूं और क आप खुद लाओगे तो आपको पता चलेगा और यहां पर यह एक मैने लाया था और फ्रीज का और बहुत अच्छा उसमें आप रख सकते हो धनिया रख सकते हो क्योंकि नीचे का जो ट्रे है ना जो पानी वगरा रेता है वो सोक करके नीचे स्टोर हो जाता है और आपका च यहां और बहुत ऊपने हो आप अचने के ज़ डशन रहत है चाहिए जिदेना हो जाइएब बहुत आफका चाहिए और यह बहुत लांग टाइम तक फ्रेश रहेगा और यह बहुत लांक ठैम तक फ्रेस रहेगा स्टोर है यह नीचे की वेजटाबलbas जस्त वोपर बाक्स म उपर में रखती हूं सारे जो वेजिटेबल से और जो एयर जहां पर आता है ना थोड़ा बहुत जादा उसी में ही में लेप्ट ओवर फूड रखती हूं क्यूंकि वह बहुत खराब होने का चांसे है और मैं एक दो दिन में कंजिव कर लेती हूं और यह करीब पता है करीब यह साइड डोर में तो लास्ट ठे जो उसमें में सारे सोस रकती हूं कि जो ज्या 흡़ा में यूज से कर ते हूं कि में नीचे रखती हूं जो ज्यादा यूज करती हूं में तोड़ा टोले में थोड़ा ओपर रखती हूं स्द्रील चोकलेट स Secotic Ch influx निशू को देती हूं पीनट बटर और सौस बगरा जो भी है पाउच वाला में वह बीच में रखते हूं क्योंकि ये डेली बेसिस में में यूज होता है और एक ट्रे में एक रख लेती हूं लेकिन मेरे पास ट्रे अलग है में वह भी रखती हूं और थोड़ा सा एसेंस वगरा वह साइट में रख और एक ट्रे में जो की कटा हुआ वेजटेबल्स मेरा रह जाता है तो मैं ऐसे ही ट्रे में उसको रखती हूं क्योंकि वह पानी थोड़ा रहता है उसमें तो पानी नीचे आ जाएगा और ऊपर वेजटेबल्स फ्रेज रहेगा और मैं जल्दी उसको यूज कर लोगी तो यूज करके मेरा फ्रीज हो गया है और मेरे फ्रीज में क्या-kya है आपको मेने दिखा दिया है रहागाए बहुत यह चोटा फ्रीज हो आप अप अच्छे अर्गनाइस करोगे बहुत यह सब जो मैं यूज कुई हूँ इसमें आपका स्पेस बच जाएगा और बहुत अच icon to get notification और फिर मिलेंगे और एक वीडियो में, तब तक, bye bye